जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मीतू, हम सबके channel be perfect with MEETU SHUBHAAYU में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। I hope आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो, दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ ये MACARONI की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ because macaroni बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत पसंद होती है और अब स्पेशली हमारी आ रही हैं अच्छी अच्छी सब्जियाँ और सर्दियों में क्या अच्छी अच्छी सब्जियाँ खिला के हम MACARONI के बहाने बच्चों को हेल्दी डाइट पहुँचा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, ये मैंने किसी अपने रिलेटिव के यहाँ शूट करी थी because उनके हाथ की मेरे बेटे को, aayush को, छोटे बेटे को बहुत पसंद आई थी, तो मुझे लगा क्यों ना मैं ये रेसिपी आप सबके साथ शेयर करूँ, शायद आपके बच्चों को भी पसंद आए तो आपके बच्चे भी इस तरह से हेल्दी खाना खा सकते हैं। इसमें आप चाहें तो बहुत सारी वेजिटेबल्स जितनी आपके बच्चों को पसंद हो या एक्सेस वेजिटेबल्स आप इसमें यूज़ कर सकते हैं और इस रेसिपी को आप PASTA के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और ये एक फ्यूजन टाइप रेसिपी है, इसमें मतलब जो उसने मेरी रिलेटिव ने जो मसालों का कॉम्बिनेशन लिया था वो एकदम परफेक्ट जा रहा था इसके साथ। और अब मसालों की क्वांटिटी या मसाले आप कम ज़्यादा अपने बच्चों के या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें कर, कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैंने ये वीडियो वहीं शूट करा था, तो मैं इसकी रेसिपी आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, शायद आपके लिए हेल्पफुल रहे। तो दोस्तों इसको एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, कमेंट से ज़रूर बताइएगा आपके बच्चों को पसंद आई कि नहीं आई। तो दोस्तों फाइनली अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों यहाँ पे हमने पानी गर्म करके उसमें MACARONI डाल दी थी। अगर आप PASTA बनाए तो वो भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा हमने नमक डाला था और ऑयल वगैरह हमने ऐड नहीं करा था because ये चिपकती नहीं है और हम बॉयल इस तरह से करेंगे कि बाद में हम इसे अच्छे से मैनेज कर लेंगे तो चिपकेगी नहीं। तो यहाँ हमने कढ़ाई में लिया है सरसों का तेल, इसे हम हेल्दी तरीके से बना रहे हैं। और सरसों का तेल में बनाने का ये तरीका होता है दोस्तों, जैसे आप देख रहे हैं उसको तेज़ आंच पे ना अच्छे से गर्म कर लीजिए, एकदम से कलर चेंज हो जाए जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इससे क्या है, इसे हम तेल फाड़ना बोलते हैं। इससे क्या है, बिल्कुल फ्लेवर उसका ख़त्म हो जाता है, कच्चापन तेल का ख़त्म हो जाता है। तो रेसिपी में बच्चों को और बड़ों को बिल्कुल नहीं पता लगता कि हमने सरसों के तेल में बनाई है। और उसके बाद हमने कर दी थी फ्लेम बंद। फ्लेम बंद करने के बाद जब तेल हमारा थोड़ा ठंडा हो गया, फिर दोबारा हमने फ्लेम फ्लेम को ऑन करा और उसके बाद हमने डाली है इसमें राई। अगर आप उसी फ्लेम में उतने तेज़ में आप डालेंगे तो क्या है, हमारा जो भी मसाला होगा, जो भी हम डालेंगे वो जल जाएगा। तो इस तरह से डालना है। इसके बाद हमने राइस में भून ली, इसके बाद हमने डाली इसमें हल्दी और अब हम हल्दी के साथ डालेंगे इसमें प्याज और इसको हम अच्छे से भूनेंगे। लाइक हमें पिंक सा भूनना है, बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं ना कि गोल्डन वो नहीं करना है, गोल्डन ब्राउन सा, क्योंकि इन चीज़ों में क्या है थोड़ी क्रंची सब्जियां अच्छी लगती हैं। साथ में हमने डाल दी है थोड़ी सी कैप्सिकम। हम दोनों को अच्छे से भूनेंगे जब तक ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाएंगी। बहुत ज़्यादा हमें इन्हें गलाना नहीं है, ना ही बहुत ज़्यादा इन्हें हमें सॉफ्ट करना है। तो यहाँ देखिए हम स्टर करते हुए इसे करेंगे। यहाँ हमारी MACARONI उबल चुकी है, देखिए इस तरह से बनी है। और अब इसमें हम थोड़ा सा ऊपर से डाल देंगे ठंडा पानी, उससे क्या होगा ये बिल्कुल भी चिपकेंगी नहीं। वैसे अभी भी नहीं चिपकी है, लेकिन कभी आपको लगे थोड़ी ज़्यादा बॉईल हो गई है तो आप इसमें ठंडा पानी डाल दीजिए तो वो चिपकती नहीं है। तो यहाँ देखिए हमने उसके बाद डाल दिया है अपने कढ़ाई में यहाँ पे टोमेटोज़। यहाँ पे आप गाजर, मटर, पत्ता गोभी और जितनी भी सब्ज़ी आपके बच्चे पसंद करते हो, आप लोग पसंद करते हो, आप ऐड कर सकते हो। फिर यहाँ पे डाला है हमने हमने नमक अकॉर्डिंग टू फ्लेवर।
और दोस्तों हमने इसको बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बनाया था, सिर्फ हमने इसमें डिफरेंट फ्लेवर्स ऐड करे थे बिकॉज़ बहुत ज़्यादा तीखा बनाओ तो बच्चे नहीं खाते हैं और नुकसान भी करता है। और यहाँ हमने मिलाया देखिए PASTA, ये अपना मसाला है स्मिथ एंड जॉन्स का। दोस्तों कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, जो मसाला आप ऐड करना चाहें वो ऐड करिएगा, लेकिन ये मसाले जो हमने इसमें मिलाए थे इनका कॉम्बिनेशन इसमें परफेक्ट आ रहा था। नेक्स्ट हमने यहाँ पे ऐड करा एक Maggie मसाला का पाउच और हमने सबको मसालों को अच्छे से फिर अगेन दोबारा से कढ़ाई में मिक्स कर लिया अपने वेजिटेबल्स के साथ। अब हम यहाँ पे डालेंगे दोस्तों ये थोड़ा सा ऑरिगेनो है, जिसमें थोड़ा सा बच्चों को लगे लाइक पिज़्ज़ा टाइप फ्लेवर भी आया थोड़ा सा, तो यहाँ हमने थोड़ा सा ऑरिगेनो ऐड करा है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे ऐड करेंगे अपना शेज़वान का सॉस। ये देखिए आप, शेज़वान चटनी है चिंग्स की। अगेन कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, पर ये जो अगेन मैं आपको बोल रही हूँ ना, ये सारे मसाले आजकल के बच्चे हमारे खाना पसंद करते हैं, तो इसलिए हमने ऐड करे हैं ताकि बच्चों को फ्लेवर मिले। और यहाँ पे हमने ऐड करा है वाइट विनेगर, आप चाहें तो आप इसके बदले नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। और इन सबको ऐड करने के बाद फाइनली हमने डाल दिया इसमें MACARONI, और थोड़ा मिलाने के बाद इसे हम एक एक मिनट ढक के अच्छे से बना लेंगे। तो दोस्तों यहाँ देखिए हमारी Yummy n Tasty macaroni तैयार हो गई है। तो यही थी दोस्तों आज की एक वीडियो। दोस्तों ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, ये फ्लेवर मैं मतलब लाइक गारंटी से कह सकती हूँ कि बच्चों को पसंद आएगा। और खूब सारी इसमें वेजिटेबल्स डालिएगा ताकि इस बहाने ज़्यादा वेजिटेबल्स का इंटेक हम बच्चों को करा सकें। तो यही थी दोस्तों आज की एक वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और जो छोटा सा बेल आइकन होता है उसे भी हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिलती रहे। सो दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।